हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है जिसमें हम बात करते हैं vocab एकदम बेसिक लेवल से। तो इसमें हम करते क्या है, इसमें हम यूज करते हैं Mnemonics और पिक्चर का टेक्निक यूज करते हैं। जिनके Mnemonics नहीं बन पाए उनको हम पिक्चर के माध्यम से लर्न कर लेते हैं ताकि हमारा कोई भी वर्ड ना छूटे। ठीक है, अगर आपको कुछ भी नहीं आता होगा vocab में तो आप यहाँ से सीख सकते हो, एक एक वर्ड बेसिक से सीख सकते हो। तो हमारी ये क्लास 5 पी एम पे होती है, ठीक है, और अभी तक हमने 8 क्लासेस कर ली हैं। यूँ कह सकते हो कि हमारे 8 एपिसोड हो गए। आज हमारा 9th एपिसोड और 9th क्लास है। और जैसा कि आपको पता है कि ये एक कंप्लीट क्लास है क्योंकि इसमें मैं ग्रामर के रूल्स भी डिस्कस करता हूँ, कुछ सरप्राइजेज भी होते हैं और टेस्ट भी होते हैं। तो आपका ये क्लास होता है 20 मिनट का, 20 से 25 मिनट की क्लास होती है जिसमें आपको कंप्लीट english मिलती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना क्लास और जानते हैं कि आज कौन से वर्ड्स आए। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है एडवांटेजियस। एडवांटेजियस मतलब होता है लाभदायक। एडवांटेजियस मतलब क्या होता है? लाभदायक। ठीक है, एडवांटेजियस मतलब लाभदायक। अगर हम बात कर ले इसके Synonyms की तो क्या होगा? फेवरेबल, सुपीरियर, डोमिनेंट। ठीक है, अगर हम बात कर ले Antonyms की तो Antonyms इसकी हो जाएगी इंफीरियर। तो ये तो इजी वर्ड है, आप इसको आसानी से याद कर सकते हो, इसके लिए Mnemonics की कोई जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन आप पिक्चर देख सकते हो कि चेस खेलना बच्चों के लिए बहुत ही एडवांटेजियस होता है, फेवरेबल होता है, उनका माइंड का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। ठीक है, उनमें रणनीति बनाने की क्षमता आती है, स्किल्स बहुत सारे डेवलप होते हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट है एडवर्सरी। एडवर्सरी मतलब होता है विरोधी। ये भी बहुत इजी वर्ड है तो इसके भी Mnemonics की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप पिक देख के भी ऐसे डिपिक्ट कर सकते हो इसको। तो इसको हम बोल सकते हैं राइवल। Synonyms की बात करें तो अपोनेंट, फो, चैलेंजर। ठीक है, और Antonyms की बात कर ले तो वो हो जाएगा एले, सपोर्टर। ओके, तो आप यहाँ पे पिक देख सकते हो कि एक ब्लू वाला है और एक रेड वाला है, तो दोनों एक दूसरे के क्या है, राइवल है, विरोधी है। इन दोनों का बार बार झगड़ा हो जाता है, तो उसको बचाने के लिए ये व्हाइट वाला खड़ा है ताकि ये दोनों आपस में भिड़ न जाए, लड़ने न लगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एडवर्स। एडवर्स मतलब होता है विपरीत, ऐसा परिस्थिति जो आपके अनुकूल ना हो, आपके फेवरेबल ना हो, उसी को कहते हैं विपरीत, एडवर्स। इसके Synonyms की बात कर ले तो हो जाएगा अनफेवरेबल, अनफॉर्चुनेट, बैड, बुरा जो भी हो। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा बेनिफिशियल, लाभदायक, फ्रेंडली, दोस्ती नुमा हो, जैसे कि आपके फ्रेंड हैं बहुत ही फेमिलियर होते हैं आपके साथ। तो आप ऐसे देख सकते हो कि अगर हम प्लेन रीजन में रहते हैं तो माउंटेन क्लाइंबिंग करना हमारे लिए बहुत ही डिफिकल्ट होगा। तो माउंटेन की जो हमारा लाइफ स्टाइल होगा वो हमारे लिए अनफेवरेबल होगा, हमारे फेवरेबल में नहीं होगा, हम वहाँ पे सर्वाइव ज़्यादा दिन तक नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें ऐसा आदत नहीं होगा, हमारी शरीर वैसे नहीं बनी होगी। तो आप ऐसे देख सकते हो, इस पिक को देख सकते हो कि बंदा माउंटेन पे क्लाइंबिंग कर रहा है तो उसके लिए फेवरेबल नहीं है चीज़ें, क्योंकि मौसम भी कभी फेवरेबल नहीं होता है, कभी कुछ चीज़ें हो सकती है नेचुरल कॉजेज। तो ऐसे आप याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है एडवोकेट। एडवोकेट मतलब है समर्थन करना, सपोर्ट, सिनोनिम्स हो जाएंगे इसके बैकर, फेवर। जो आपके फेवर में हो, समर्थक हो, उसी को एडवोकेट बोल सकते हैं, ठीक है। Antonyms की बात कर ले जो हो जाएगा क्रिटिक, ओपोनेंट, जो आपके विरोध में हो, ठीक है। तो आप इसको ऐसे देख सकते हो कि ये एक डेविल है, खतरनाक दिख रहा है, लेकिन इसके जो सपोर्टर होंगे एडवोकेट, वो क्या कह रहा है, ladies and gentleman of the jury, I ask you, does my client look like someone capable of doing any evil. ये समर्थन में ही रहेगा कि क्या मेरा क्लाइंट आपको ऐसा दिख रहा है कि वो शैतान है, वो कुछ ऐसा बुरा कर सकता है, नहीं ना। तो वही होता है एडवोकेट, मतलब किसी का समर्थन करना, सपोर्ट करना। ओके, ठीक है, नेक्स्ट की बात कर ले। नेक्स्ट है अफेक्शनेट। अफेक्शनेट मतलब होता है स्नेही, सिंपैथेटिक, लविंग, एडोरिंग, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अफेक्शनेट मतलब जिसे स्नेह हो, प्यार हो। अगर कपल है तो उन दोनों में प्यार होता ही है। तो ये पिक आप देख सकते हो कि दो कपल थे तो उन दोनों में क्या था, अफेक्शन था, अफेक्शनेट बोल सकते हैं, स्नेही, ठीक है। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा अनफीलिंग, एपैथिक, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट वर्ड की। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का सेक्शन आ गया, जिसमें हम बात करेंगे एलुमिनस। एलुमिनस का मतलब होता है भूतपूर्व छात्र। तो ऐसा स्टूडेंट जो कि कॉलेज और यूनिवर्सिटी स्कूल से पास आउट हो चुका है, अब उसमें नहीं स्टडी करता है। और कल हमने क्या पढ़ा था, अल्मा मैटर। अल्मा मैटर क्या होता है, जिस स्कूल में या यूनिवर्सिटी में आपने पढ़ा हो, अब पास आउट हो गए, उस यूनिवर्सिटी को या उस कॉलेज को बोलते हैं अल्मा मैटर। और यहाँ पे हमें बात करें एल्मनस का। एल्मनस वो होता है, उस व्यक्ति को कहेंगे, उस स्टूडेंट को जो कि पास आउट हुआ है, ठीक है। एलुमिनी इसका प्लूरल फॉर्म होगा, ठीक है। अगर कोई लड़की होगी, ये तो बॉय के लिए होगा एलुमिनस, लड़की के लिए फीमेल फॉर्मर स्टूडेंट के लिए होगा एलुमिना, और इसके प्लूरल फॉर्म होगा एलुमिनी, ठीक है। Synonyms होगा एक्स एक्स स्टूडेंट, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा एमेचर। एमेचर होता है शौकीन व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो कि प्लेजर के लिए, अपने आनंद के लिए कोई भी प्रोफेशन में प्रोफेशन को चूज करता है। प्रोफेशनल नहीं होता, उसके, उसको कोई पैसे नहीं मिलते हैं, कोई एक्सपीरियंस नहीं होता है, लेकिन अपने शौकिया तौर पे उसको खेलता है। अगर आप बात कर ले क्रिकेट की, तो हम लोग ऐसे प्लेयर नहीं है, प्रो प्लेयर नहीं है जो कि हमेशा क्रिकेट ही खेले, उसमें आगे बढ़े, इंटरनेशनल क्रिकेट खेले, पर हम लोग एक एमेचर है क्योंकि हम लोग अपने शौकिया तौर पे उसको खेलते हैं, ठीक है।
हम इसको प्रोफेशन में तो नहीं लाते हैं, लेकिन पर हम अपने टाइम पास के लिए खेलते हैं। तो क्या हो जाएगा amateur? One who plays for pleasure rather than as a profession, जो अपने प्लेजर के लिए खेलता हो, प्रोफेशन के लिए नहीं। A person who is not well experience और नॉट प्रोफेशनल, जो कि ना तो वेल एक्सपीरियंस हो और ना ही प्रोफेशनल हो। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एमेक्सोफोबिया। एमेक्सोफोबिया मतलब होता है वाहनों का डर, जिसको गाड़ियों से डर लगे, वाहन से डर लगे उसको राइड करने में, उसी को बोलते हैं एमेक्सोफोबिया। फोबिया मतलब डर होता है। Fear of riding in car, जिसको कार में राइड करने से, सवारी करने से डर लगे, उसको लगेगा कि ज़्यादा स्पीड चले गई तो कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, कहीं मेरी डेथ ना हो जाए, गाड़ी पलट ना जाए, तो उसको हमेशा डर बना रहता है। ठीक है, तो इसके सिनोनिम्स की बात कर लो तो एक और वर्ड होता है हेमेक्सोफोबिया, मतलब भी वही होता है वाहनों का डर। चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है एम्बेसडर। सबको पता होगा एम्बेसडर मतलब होता है दूत। एक डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव होता है किसी और कंट्री में, हमारे कंट्री का एक डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव होता है दूसरे कंट्री में। आप यहाँ पे देख सकते हैं दूत हैं, ये सब दूसरे दूसरे कंट्री के डिप्लोमेट्स हैं। तो इसको सिनोनिम्स हो जाएगा इनोवे, इनवॉय, डिप्लोमेट। इनवॉय और डिप्लोमेट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बीडेक्स्ट्रस मतलब होता है उभय हस्त। उभय हस्त मतलब क्या होता है? मतलब कि ऐसा व्यक्ति जो दोनों हाथ से लिख सके, लेफ्ट हैंड से भी राइट हैंड से भी इक्वली। ऐसा नहीं है कि लेफ्ट से अलग लिख रहा होगा राइट से अलग, दोनों से एकदम समान, जैसा लेफ्ट से लिख रहा है वैसा ही राइट से ही लिखे, दोनों में प्रोफिशिएंट हो। ठीक है, उसी को बोलते हैं ambidextrous. Able to use the left hand and right hand equally well. आप देख सकते हैं इस लड़की को लेफ्ट हैंड राइट हैंड से भी लिख रही है और लेफ्ट हैंड से भी लिख रही है, और दोनों का राइटिंग देख रहे होगे एकदम सेम है, एक जैसा है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो ऐसे ही व्यक्ति को कहेंगे एम्बीडेक्स्ट्रस। यहाँ पे बाई लगा है, दो के लिए हो सक होता है। ठीक है, तो आप इस, इस वर्ड को भी पकड़ के कर सकते हो कि दो, दोनों होगा, बाई मतलब टू के लिए होता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेज आ गया। पहला इडियम एंड फ्रेजेज है आज का अ गोल्डन मीन। ठीक है, बीच का रास्ता। मीन क्या होता है कि कोई चीज कम हो और ज्यादा हो, उसके बीच का जो रास्ता होता है उसी को मीन कहते हैं। सुनहरा मीन, एकदम सुनहरा मतलब कि ना ज्यादा डिफिशियंट है ना ज्यादा एक्सेसिव है। ओके, तो इसका मतलब क्या होगा, middle course between two extremes, neither too much not too little, ना तो बहुत ज्यादा है ना बहुत कम है, एकदम बीचों बीच है। तो वही होता है एक गोल्डन मीन। मीन में हमेशा हम बीच का ही निकालते हैं, तो ऐसे याद रख सकते हो कि बीच का रास्ता और गोल्डन मीन। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा है अ गुड समारिटन। गुड समारिटन मतलब होता है मददगार व्यक्ति।
अ हेल्पफुल पर्सन। अब देख सकते हो इस बंदे को चोट लग गई है, तो ये जो बंदा है ये अपना घोड़ा रोक के इसकी मदद कर रहा है, मतलब कि ये बहुत ही अच्छा व्यक्ति सबकी मदद कर रहा है। A good Samaritan stop to help me change my tyre. Okay, ये एक वर्ड में आप ऐसे करके यूज कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ ग्रीन हॉर्न, मतलब क्या होगा, अनुभवहीन व्यक्ति, जिसको कोई भी अनुभव ना हो। ग्रीन मतलब होता है हरा, हॉर्न मतलब सींग। अगर मान लीजिए कि कोई जानवर है जिसके नए नए सींग होंगे तो वो क्या होगा, एक्सपीरियंस होगा? नहीं होगा, वो इनएक्सपीरियंस ही होगा क्योंकि अभी वो नादान है। तो वैसे ही होता है अ ग्रीन हॉर्न मतलब अनुभवहीन व्यक्ति, एन इनएक्सपीरियंस्ड पर्सन, ऐसा पर्सन जो कि एक्सपीरियंस्ड ना हो। अब देख सकते हैं इस पिक से, ये जो लड़के इन इसने अभी अभी शुरुआत ही किया है कार ड्राइविंग, तो ये लोग बहुत चिंतित हैं क्योंकि इसने यहाँ पे देख रख, देख, देख रहे हो आप यहाँ पे क्या किया है इसने, गियर के जगह कोका कोला की बोतल को हिला रही है, तो ये तो एक्सीडेंट होगा ही। तो लोग डरते ही हैं किसी भी इनएक्सपीरियंस पर्सन के साथ ट्रेवल करने में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ ग्रे एरिया। ग्रे एरिया मतलब होता है अस्पष्ट परिस्थिति। हम लोगों ने इस वर्ड को पढ़ रखा है, पढ़ा है सेकेंड या थर्ड क्लास में हमने इसको डिस्कस किया था, अ ग्रे एरिया। ग्रे एरिया का मतलब होता है एन अनक्लियर सिचुएशन, ठीक है। अगर कोई भी एरिया ग्रे होगा तो क्लियर नहीं है कि वो वाइट है या फिर ब्लैक है। ग्रे जो होता है वो मिक्सअप होता है, ना तो वो वाइट ही होता है ना ब्लैक होता है, बीच का रास्ता होता है। तो आप यहाँ पे स्पष्ट नहीं होगा, क्लियर नहीं होगी आपको कि कौन सा सिचुएशन है, ब्लैक होगा या वाइट चूज करें। तो ये एक बीच का रास्ता होता है ग्रे, अस्पष्ट परिस्थिति इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा अ हेयर्स ब्रेथ, बहुत बारीकी के साथ विवरण देना। अगर आप अपने बाल को देखें और बाल की हम चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई इतनी कम होती है, इतनी बारीक होती है कि हम इसको डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो हेयर्स ब्रेथ होगा मतलब बहुत बारीकी के साथ विवरण देना, बहुत ही बारीक, थोड़ा सा भी ना इधर ना उधर, एकदम बारीक। Telling about the smallest possible amount of degree और समथिंग, एकदम स्मॉलेस्ट पॉसिबल डिग्री जो होगा किसी भी चीज़ का अमाउंट का, उसके बारे में बताना ही कहते हैं। इसको बोल सकते हैं बहुत ही स्मॉल मार्जिन, ठीक है। और हेयर्स ब्रेथ का मतलब होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा, जैसा कि आपको पता है कि पेंडोरा बॉक्स होता है, जिसको ओपन करते हैं तो इसमें क्या मिलता है, तो इसमें मिलते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स, ठीक है, english grammar के, जिसकी मदद से हम errordetection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट को भी सुधार सकते हैं। तो अभी हमारा चल रहा है इसमें सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का, तो आठ रूल्स अभी तक डिस्कस हो चुके हैं इंपॉर्टेंट, और आज जो है वो नाइन्थ रूल्स है। अगर आपने अभी तक क्लास नहीं देखा होगा तो आप पीछे की क्लास देख सकते हो, आपको डेफिनेटली मजा आएगा।
तो आज का जो रूल है वो क्या कर रहा है कि अगर कोई वर्ड होगा, ज्वाइन होगा सिंगुलर सब्जेक्ट, ठीक है, कोई सिंगुलर सब्जेक्ट होगा जिसमें वर्ड फर्दर वर्ड ज्वाइन होगा विथ से, together with, in addition to और एज वेल एज ईटीसी, इनसे जुड़ा होगा, तो जो हमारा वर्ब होगा वो जो वर्ब आएगा वो आएगा अकॉर्डिंग टू हमारा जो पहले सब्जेक्ट आया। सबसे पहला सब्जेक्ट जो होगा हमारा, जो पेरेंथेटिकल शब्द होगा उसी सब्जेक्ट होगा, उसी के अनुसार हम वर्ब यूज करेंगे। जैसे एग्जांपल से समझते हैं, the chief with all his men were massacred. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे वेयर लगाया क्यों, क्योंकि हमने देखा यहाँ पे हिज मेन, तो ये हमारा गलत हो गया, क्योंकि अभी बताया कि अगर जहाँ पे with, together with, in addition to, as well as आए, तो ये जो पेरेंटल है, पेरेंटल सब्जेक्ट है, सबसे पहले आया, उसके अकॉर्डिंग वर्ब लगेगी हमारी। तो यहाँ पे हो जाएगा the chief with all his men was massacred, तो ये चीफ के साथ आएगा, चीफ के लिए यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगा, तो आप इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा पी वाई क्यू है, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे थर्ड दिसंबर का शिफ्ट फर्स्ट का पी वाई क्यू vocab के सारे। तो चलिए आपको दस सेकेंड मिलेंगे और आपको ईडियम का मतलब बताना है। फेयर एंड स्क्वायर बहुत बार रिपीट हुआ है, ssc ने बहुत रिपीट किया और बहुत ही इजी है इस ईडियम का, अभी तक आप लोगों ने आंसर दे ही दिया होगा। चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया। तो मैं बता दूं फेयर एंड स्क्वायर का मतलब क्या होता है, ऑनेस्टली, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ स्क्वायर है, स्क्वायर का आपने देखा होगा कि लेंथ ब्रेथ सब इक्वल होते, मतलब कि ईमानदारी से न किसी को ज़्यादा न किसी को कम दे रहे हैं, फेयर एंड स्क्वायर। स्क्वायर आया मतलब सब कुछ इक्वल है। इक्वल कब होगी, जब हम ईमानदारी दिखाएंगे, ऑनेस्टी दिखाएंगे। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूट बताना है, ठीक है। One who meditates in deal और कॉम्प्लेक्स सिचुएशन, चार ऑप्शन है, इक्वलाइजर, सॉलिसिटर, पैसिफायर, नेगोशिएटर। तो अभी तक आप लोगों ने आंसर दे दिया होगा, तो इसका राइट आंसर होगा नेगोशिएटर। ऐसा व्यक्ति जो बीच का हो, जो डील कर दे किसी भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में, जो बीच के मैटर को हल करता है, उसको क्या बोलते हैं, नेगोशिएटर ही बोलते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको एंटोनिम्स बताना है, दस सेकेंड मिलेंगे। एम्बिशन का चार ऑप्शन है, इंटेंट, एंजाइटी, ऑब्जेक्ट, लेजीनेस। फटाफट आंसर करेंगे आप लोग। तो चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया, आप लोगों ने अभी तक आंसर दे ही दिया होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, लेजीनेस।
ठीक है, एम्बिशन का मतलब आपको पता ही है, महत्वाकांक्षा, गोल, एम, ऑब्जेक्टिव होता है। तो अगर आपका कोई ऑब्जेक्टिव होगा, गोल होगा, तो उसके लिए आप क्या करोगे? हमेशा तत्पर रहोगे, कोई ना कोई काम करते रहोगे, आलस से भरे नहीं रहोगे। लेजीनेस मतलब क्या होता है? सुस्ती, स्लॉथ, इंडोलेसेंस बोलते हैं इसको। इंटेंट भी सिनोनिम्स है एम्बिशन का ही। ओके, इंटेंट जो है इसका सीनो है, लिख देता हूं मैं, इसका सिनोनिम्स है। एंजाइटी क्या होता है? भय या चिंता, किसी के चीज के बारे में हम कंसर्न करते हैं, वरी होते हैं, तो वही होता है एंजाइटी। ऑब्जेक्ट मतलब होता है वस्तु, पदार्थ, थिंग्स, article, इसको बोल सकते हैं। तो ये वर्ड्स तो इजी है, आप इसको टैकल कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सिनोनिम्स बताना है स्टैग्नेंट का। इस सेंटेंस की हेल्प ले सकते हो कि इस सेंटेंस में स्टैग्नेंट का मतलब क्या है। चार ऑप्शन है, मोशनलेस, फैटल, अनस्टेबल, एक्सीडेंट। तो चलिए आपका टाइम अप हो गया। आप लोगों ने अभी तक आई होप कि आंसर कर दिया होगा और सही सही आंसर किया होगा। तो स्टैग्नेंट का जो सिनोनिम्स होगा वो होगा मोशनलेस। स्टैग्नेंट मतलब होता है ठहरा हुआ, मंद, जो ठहरा हुआ हो, स्टील हो, बोल सकते हैं इसको स्टील, इनर्ट बोल सकते हैं ना, इसको बोल सकते हैं स्टील, इनर्ट, ये सब बोल सकते हैं इसके। और मोशनलेस जिसमें कोई गति ही ना हो, स्टैग्नेंट होगा, ठहरा हुआ, इसके सिनोनिम्स है। फैटल मतलब आपको पता है घातक या जानलेवा, जिसको बोलते हैं डेडली, डेडली भी बोलते हैं, जानलेवा है तो डेडली बोलते हैं, लीथल बोलते हैं। और अनस्टेबल मतलब होता है जो कि स्थिर न हो, अस्थिर हो, चेंजेबल हो, जो कि चेंज होता रहे, सेकी हो, कांपता रहे, तो वो एक जगह स्टेबल नहीं होगा। ठीक है, एक्सीडेंट मतलब आप सभी को पता है कि दुर्घटना होता है, मिसहैप बोलते हैं, मिसफॉर्चून बोलते हैं इसको। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, सिनोनिम्स बताना है आपको किसका, तो वाइड का। दस सेकेंड मिलेंगे और ऑप्शन है ट्रेडिशंस, गैप, मेमोरी, एक्सपीरियंस। तो फटाफट आंसर करेंगे आप लोग। चलिए आपका टाइम अप हो गया, आप लोगों ने अभी तक आई होप आंसर कर दिया होगा और सबके आंसर सही होंगे क्योंकि बहुत ही इजी वर्ड है वाइड। तो वाइड का मतलब होता क्या, पहले मैं वाइड का मतलब बताता हूँ। एम्प्टी, खाली। आपने देख पढ़ा होगा केमिस्ट्री में वाइड स्पेस होते हैं मॉलिक्यूल्स के बीच में, एटम्स के बीच में, तो इसको बोलते हैं एम्प्टी स्पेस। ठीक है, खाली, या फिर बोल सकते हैं लैक, अभाव होगा, ठीक है, तो अभी तक आपको पता चल ही गया होगा कि इसके सिनोनिम्स हो गए। तो इसका जो राइट सिनोनिम्स होगा वो होगा गैप। ठीक है, एम्प्टी है, लैक है, गैप है। ट्रेडिशन का आपको पता है, ट्रेडिशन मतलब क्या होता है, परंपरा। ठीक है, ट्रेडिशन हमारा होता है परंपरा, जिसको बोलते हैं हेरिटेज। और इसका मैं एक अलग बताता हूँ आपको सिनोनिम्स, आप लोगों ने पता नहीं अब सुना हो या नहीं सुना हो तो मैं बता देता हूँ। इसका एक सिनोनिम्स होता है ओल्ड वाइफ्स टेल्स, ये भी होते हैं इसके सिनोनिम ट्रेडिशंस के। ये न्यू था तो मैंने सोचा कि आप लोगों को इंट्रोड्यूस कर दूँ। मेमोरी मतलब होता है क्या, यादाश्त। ठीक है, स्टोरेज हो गया। एक्सपीरियंस कौन सा व्यक्ति होता है जो जिसको अनुभव हो, तजुर्बा हो। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सिनोनिम्स बताना है किसका, तो अंडरलाइन वर्ड पेरिल्स का। पेरिल्स का सिनोनिम्स चार ऑप्शन है, डिलाइट्स, बेनिफिट्स, हजार्ड्स, ह्यूमिलेशन। चलिए, तो आपका समय समाप्त हो गया, आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो मैं बता देता हूँ कि पेरिल का मतलब बता देता हूँ। पेरिल मतलब होता है खतरा, ठीक है, संकट, डेंजर, हजार्ड्स। तो इसके जो सिनोनिम्स हो गए वो हो जाएगा हजार्ड्स। ठीक है, अगर बात करें डिलाइट्स का, तो डिलाइट्स मतलब क्या होता है, अत्यधिक आनंदित करना। बेनिफिट्स मतलब क्या होता है, फायदे। ह्यूमिलिएशन मतलब क्या होता है, अपमान, इंसल्ट करना किसी का। ठीक है, तो नेक्स्ट, तो आज के लिए बस इतना ही। आपको क्लास कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल से, और अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि आपको इन छः क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही हुए और आप क्या-क्या Mnemonics बना सकते हो, कौन से क्वेश्चन के क्या Mnemonics बना सकते हो, आप ये भी शेयर करो ताकि मैं उसको इंक्लूड कर सकूं आगे वीडियो में। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।